सुधीर राज जी से मैं निवेदन करूँगा कि आप कृपया आएँ और कॉन्सेप्ट बताएँ, हमारे साथियों को समझाएँ कि हमारे इस विदा पीपल का क्या कॉन्सेप्ट है, क्यों हम जुड़ना चाहते हैं।
यहाँ जो हम बार बार बात करते हैं कि उद्देश्य क्या है और हमारा क्या ऑब्जेक्ट है, और नौ बजे हम ऑब्जेक्ट बताते हैं। हमारा उद्देश्य बड़ा ही सिंपल है, यानी जो कंसेप्ट है वो सबसे साधारण है, सबसे सीधा साधा है, सबसे सरल है। इतना सरल है कि हर व्यक्ति उसको रोज इस्तेमाल करता है, मगर अपने घर में इस्तेमाल करने की कोशिश करता है, समाज में नहीं करता। बस यहां थोड़ा सा अंतर है। कंसेप्ट है हमारा जुड़ना है और जोड़ना है, और हर व्यक्ति अपने परिवार को जोड़ के रखता है और उससे जुड़ा रहता है। शाम को परिवार के साथ खाना खाता है, सुबह को परिवार के देखभाल करता हुआ अपने काम पे जाता है। महिला पूरे दिन परिवार को जोड़ के रखती है। परिवार अगर दो तीन परिवार साथ रहते हो तो उनको भी जोड़ के रखते हैं। बड़े बूढ़े कहते हैं कि देखो अगर जुड़ के रहोगे तो मोहल्ले में धाक रहेगी और कोई परेशानी आने से पहले ही दूर चली जाएगी। और हम भी अपने बच्चों को सभी कहते हैं कि भैया साथ साथ रहना, चाहे कितनी परेशानी हो, कितनी हारी हो, कितनी बीमारी हो, कितनी तकलीफ हो या कुछ भी हो, मिल बांट के खाना, मिल बांट के रहना। और हर एक माँ बाप की एक इच्छा होती है कि उसके अगर चार बच्चे हैं तो चारों के चारों बच्चे जीवन भर उसके एक साथ।
कुछ खाने को लाए हो क्या?
ये हर एक माँ बाप की इच्छा होती है कि चारों बच्चे उसके अगर चार हैं तो चारों जीवन पर्यंत एक साथ रहें और उनके बच्चे भी एक साथ रहें। वो अलग बात है कि बच्चे किसी कारण से या किसी ना कारण से नौकरी बाहर लगी, व्यापार बाहर हो गया या कोई बात हो गई, वो अलग हो जाते हैं, होना नहीं चाहिए। ठीक वैसे ही समाज के अंदर अब बहुत बड़ी आफत आने वाली है और जो चल रही है उस आफत का एक ही इलाज है कि हमको इकट्ठा हो जाना चाहिए, जुड़ जाना चाहिए। वो जो आफत है वो लगभग आ चुकी है। आफत यह है कि हमें बाबा साहब Ambedkar ने मौत के मुंह से वापस खींचा। हम लगभग खत्म हो चुके थे कि बाबा साहब Ambedkar आ गए और बाबा साहब Ambedkar ने हमको जीना सिखाया, हमको रोजी रोटी का प्रबंध किया, हमको इज्जत दी, सारे मान सम्मान दिए। ऐसा नहीं है कि बाबा साहब ने हमें पहली बार मान सम्मान दिया या सब सब कुछ दिया है, क्योंकि किसी समय हम राजा रहे हैं। ये बाबा साहब Ambedkar ने हमको बताया है कि हम नागवंशी लोग रहे हैं और हम राजा रहे हैं। सम्राट ashok के समय हम राजा रहे हैं, हम धम्म को चलाया करते थे, हम विश्व गुरु रहे हैं बुद्ध के रूप में, हम व्यापारी रहे हैं अनाथ पिंडक के रूप में, सुदत्त के रूप में, हम जीवक के रूप में डॉक्टर रहे हैं, पूरी यूनिवर्सिटी हमने चलाई है, बारह की बारह यूनिवर्सिटी में है। हम पत्थर लिखने वाले रहे हैं, तो हम लिखैया भी हैं, लेखक भी रहे हैं, जो हम लिखते थे तो हम पढ़े लिखे थे, तो हम पत्थरों की किताब को पढ़ने वाले भी रहे हैं, तो हम रीडर भी थे, यानी हम राइटर भी थे, रीडर भी थे, डॉक्टर भी थे। हम बड़े बड़े बैलगाड़ी बनाया करते थे, बड़े बड़े तीर कमान बनाया करते थे, तो हम इंजीनियर भी थे। हम बड़े बड़े युद्ध लड़ा करते थे ashok के समय, तो हम सेनापति सैनिक भी थे, हम कमांडर भी थे, हम ब्रिगेडियर ब्रिगेडियर भी थे, हम मेजर भी थे, हम जनरल भी थे। क्या नहीं थे हम। सारा खेती हम करते थे तो कृषक और किसान भी हम थे, और सारा व्यापार हम करते थे तो व्यापारी भी हम थे, यानी कि हम ashok के समय सब थे। तो ashok के समय एक काम और भी था कि हम समण संघी थे, यानी हम सारे लोगों की एक पहचान थी कि हम समण थे, और कुछ लोग और थे एक परसेंट से भी कम, जिनको हम बम्मण बोला करते थे, वो बम्मन अलग थे। ashok की पत्थरों की किताब में लिखा हुआ है बम्मन शब्द, और हमारे लिए समण शब्द लिखा हुआ है। तो हम समण थे, और बुद्ध का एक ही संघ होता था जिसको बुद्ध का संघ यानी संघं शरणं गच्छामि बोला करते थे। तो ये जो संघं शरणं गच्छामि जो संघ बुद्ध के समय हमारा सारा रहा, तब हमारी कोई जात नहीं होती थी, और बुद्ध के समय तो वर्ण भी नहीं होते थे। कोई कह सकता है बुद्ध तो क्षत्रिय हैं, छह शब्द ही नहीं है पाली के अंदर, यानी क्षत्रिय में जो छह शब्द है वो पाली में है ही नहीं। जब पाली में नहीं है और बुद्ध ने कभी बोला भी नहीं, क्षत्रिय नहीं बोला बुद्ध ने, कभी नहीं कहा कि मैं क्षत्रिय हूं, उस समय क्षत्रिय का जिक्र भी नहीं है, छह है ही नहीं पाली में। खेतीय शब्द है। दरअसल क्षेत्र, खेत को क्षेत्र बना दिया बाद में, जब इसको मॉडिफाइड और संस्कृत किया गया तो खेतीय लोग थे, खाती मिलते हैं, खत्ती मिलते हैं, खेतीय मिलते हैं। तो ये जो आपने खत खतौनी देखी है, जो हमारे खेत के नाप होते हैं, माप होती हैं, तो खेतीय थे, बुद्ध खेतीय थे, किसान थे। और तब उस समय तक कोई ऐसे वर्ण व्यवस्था नहीं थी जिसमें शूद्र लोग हों या वैसे लोग हों, क्योंकि शूद्र शब्द ही नहीं था, क्योंकि शय पाली में है ही नहीं, पाली में शूद्र शब्द का शय ही नहीं है, शय बुद्ध ने कभी बोला ही नहीं। सिर्फ एक शय होता था जो मेरे नाम में आता है सुधीर, या जो समण में आता है से, यानी हम शुद्ध लोग थे। शुद्ध का मतलब प्योर, बिल्कुल एकदम हंड्रेड परसेंट मन से शुद्ध, जिसमें कोई पाप ना हो, ऐसे लोग थे हम। ये शुद्ध को बाद में शूद्र बोला गया, क्योंकि सुज्जति और बुज्जति पुराने पाली के शब्द हैं, वहीं से बना हुआ है। जो पाली पढ़ते हैं वो जानते हैं कि पाली में कितनी सारी चीजें हैं जो बिल्कुल क्लियर हैं और बिल्कुल साफ साफ दी हुई हैं। तो ये स्पष्ट रूप से साफ साफ उसमें लिखा हुआ है। तो हम ashok के समय जो महान लोग थे और सारे के सारे हम राजा के परिवार और किसान के परिवार और लेखक के परिवार और इंजीनियर के परिवार और व्यापारी के परिवार के लोग थे, तो हम आज भी वही हैं। तो उस समय जो संघ होता था हमारा, उस संघ में एक शक्ति थी जिसको संघे सत्ती बोला करते थे, सत्ती, क्योंकि शय तो था नहीं तो शक्ति सब तो बाद में बना है, संस्कारित करके बाद में बनाया गया है संघे सत्ती, यानी इकट्ठे होने में शक्ति है। और ये बुद्ध से पहले हम इकट्ठा हुआ करते थे, ऐसा नहीं है कि बुद्ध ने संघ बनाया तो तभी इकट्ठे होते थे, बुद्ध से पहले इकट्ठे होते थे, क्योंकि बुद्ध ने एक बार बताया कि वज्जी जो लोग हैं वैशाली के, वो हर हफ्ते यानी सात दिन में एक बार इकट्ठे होते हैं। उस इकट्ठे होने को सन्निपात बहुल बोलते हैं और सन्निपात को बाद में सम्मेलन करके बोलने लगे, यानी वो सम्मेलन करते हैं, इसलिए उनको कोई हरा नहीं सकता, क्योंकि वो एक निर्णय देते हैं और उनके जो निर्णय है बहुमत पर आधार होते हैं और वहां कोई व्यक्ति नेता नहीं होता और वो पैसा भी इकट्ठा नहीं करते और वहां कोई राजा भी नहीं होता, वो गण परिषद होती है, गण परिसा होती है, परिषद होती है, यानी परिषद तो बाद में शब्द बनाए, परिसा बोलते थे, गण परिसा होती है, गण माने होता है लोगों का समूह का परिसा। तो ये सारा का सारा जो परिसा जिसको आज परिषद बोलते हैं, गण की व्यवस्था, समण संघ की व्यवस्था पुरानी व्यवस्था है, वही संघ ashok ने बहुत मजबूत बनाया। जब तक वो संघ रहा, यानी हम इकट्ठे रहे, तब तक सब चीज हमारे पास रही। और जब हम असंग हो गए, हमारा संघ टूट गया, फिर हमारी शिक्षा भी चली गई, हमारा व्यापार भी चला गया, हमारा रोजगार भी चला गया, हमारी इंडस्ट्री चली गई, हमारा जो सेना में रुतबा था, जो हम सेना में कमांडर जनरल होते थे, वो भी चला गया। और स्थिति ऐसी हो गई कि हमारे खेत खलियान भी चले गए, हमको मजदूर बनना पड़ा। और मजदूर भी ऐसा जो टट्टी उठाता हो और जो मरे जानवर को उठाता हो, वैसा काम करने वाले, क्योंकि हमने सरेंडर नहीं किया कभी, हम लड़ते रहे, जीतने के लिए लड़ते रहे और हम मरे का मांस खा के जिंदा रहे। स्थिति हमारी इतनी खराब हो गई, तब बाबा साहब Ambedkar आए और बाबा साहब Ambedkar ने हमको वहां से उठाया जहां हम लगभग मर चुके थे। तो हम इस स्थिति में अब दोबारा पहुंचे कि हम दोबारा से इंजीनियर बने, डॉक्टर बने, लेखक बने, राइटर बने, दोबारा से अब हम फैक्ट्री के मालिक बने, दुकान के मालिक बने। तो ये काम चल ही रहा था, मगर जब हम सारा काम करेंगे तो कोई तो आदमी करेगा जो सफाई का काम करेगा, कोई तो आदमी है जो चमड़े का काम करेगा, कोई तो आदमी है जो लेबर का काम करेगा। तो लेबर का काम कौन करेगा? अगर हमारे सारे बच्चे पढ़ लिख के इंजीनियर बन जाएंगे, हमारे सारे बच्चे पढ़ लिख के अफसर बन जाएंगे, जज बन जाएंगे, वकील बन जाएंगे, दुकानदार बन जाएंगे, सब लोग जब बाहर जा-, जाना शुरू कर देंगे, पढ़ लिखे हो जाएंगे, तो लेबर का काम कौन करेगा, चमड़े का काम कौन करेगा, टट्टी उठाने का काम कौन, कौन करेगा? इस बात का झगड़ा देखते हुए उन लोगों ने हमारे रास्ते बंद कर दिए। हमारा जो छोटा सा हिस्सा हमें मिला था सेपरेट इलेक्ट्रोल के बदले, जिसको आरक्षण बोलते हैं, उसको बंद किया। जिन जगह हमें नौकरी मिलती थी वो बेच दी।
जहां जहां हमारा काम था वो काम खत्म किया, हमारे प्रमोशन को खत्म करके डिमोशन कर दिया, हमारे जो बच्चे पढ़े लिखे हैं उनके रास्ते में बाधा लगा दी, यानी वो मेरिट में भी ऊपर आ रहे हैं मगर फिर भी एक रिस्ट्रिक्शन लगा दी कि मेरिट में भी अगर ऊपर आएंगे तो नौकरी उतनी ही मिलेंगी जितनी परसेंटेज में है, इससे ज्यादा नहीं मिलेंगी। तो यानी मेरिट में आने के बाद भी मेरिट वाले जो बच्चे हैं उनको नौकरी नहीं मिल रही है। और अब सरकारी नौकरी खत्म है, चाहे बड़ी है या छोटी है, क्योंकि लेटरल एंट्री है। और अभी एक रेलवे में तो एक ऐड आया था जिसमें साफ लिखा हुआ है कि वैसे के इतने बच्चे हमें चाहिए, तो अब cast के हिसाब से भी नौकरी आने लगी है। इसको रोकने का कहीं कोई दूर दूर तक दिखाई देता नहीं कि क्या करना है और क्या नहीं करना है। इस समय दुकान हमारे पास है नहीं, इंडस्ट्री हमारे पास है नहीं, खेत खलिहान हमारे पास है नहीं, ले दे के रोजगार के नाम पे यही एक सरकारी नौकरी है और कोई व्यापार हमारे पास ऐसा है नहीं, और वो रास्ता हो गया बंद। तो करें क्या? तो हमारे बच्चे करेंगे क्या? क्योंकि बाबा साहब हमें जहां से लेके आए थे हम तो वहीं पहुंच जाएंगे, बल्कि उससे भी ज्यादा स्थिति खराब हो जाएगी। पढ़े लिखे बच्चे तो वो काम भी नहीं कर सकते जो हमारे बाप दादों ने कर लिया, फिर करेंगे क्या? ये इसलिए ठीक ऐसा है क्योंकि अगर हमारे जो लोग पढ़े लिखे हैं, अगर उनको काम मिलता, वो पढ़ा लिखा काम आगे करते तो पीछे वाले लोग और आते, वो और काम करते, फिर पीछे वाले लोग और आते। मगर जब आगे वालों का रास्ता बंद हो गया और उनके डिमोशन हो गए तो वो जब पीछे जाएंगे तो सबसे पीछे वाले लोगों का क्या हालत होगी? ये सोच के भी आदमी कांप जाता है हमारे जैसा कि हमारी स्थिति इतनी खतरनाक है कि अब हम कहीं के नहीं रहेंगे। तो एक स्थिति दिखाई देती है इससे निकलने के लिए, एक बात समझ में आती है कि इसको कैसे काउंटर किया जा सकता है, इससे कैसे लड़ा जा सकता है, इससे कैसे जीता जा सकता है। क्योंकि संविधान ये कहता है कि सबको बराबर का अधिकार है और सबको काम मिलना चाहिए। काम का हालांकि बाबा साहब डाल नहीं पाए क्योंकि बाबा साहब संघ उनके साथ नहीं था, अकेले थे, वरना वो राइट टू वर्क भी इसमें डाल डाल के जाते कि काम का अधिकार है और काम नहीं मिलेगा तो बेरोजगार भत्ता मिलेगा। दुनिया के देशों में ऐसा होता है, मगर यहाँ संविधान में ये नहीं हो पाया कि सब लोगों को बराबर पैसा मिले या सब लोगों को सरकार पैसा दे, चाहे अगर वो रोजगार है तो और बेरोजगार है तो भी। वो राइट टू वर्क का काम नहीं है, यानी राइट टू वर्क इसमें नहीं है, मगर वो आ सकता है, कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है। क्योंकि संविधान ये कहता है कि जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी संविधान में हिस्सेदारी। अगर अगर आपकी संख्या इक्यावन परसेंट है तो फिर जैसा आप कहोगे मैं वैसा करूंगा, ऐसा संविधान कहता है। तो लोगों को यकीन नहीं होता क्या ऐसा भी हो सकता है। हाँ, ऐसा हो सकता है क्योंकि एमपी एमएलए की भी आवश्यकता नहीं है। अगर आप इक्यावन परसेंट हैं तो आपकी सारी बातें संविधान मानेगा, सारे नियम मानेगा, जो आपके अधिकार चलेंगे वो भी देगा और भी देगा। इसका एक उदाहरण दो अप्रैल अट्ठारह को बार बार बताया जाता है कि दो, दो अप्रैल अट्ठारह को जब हमारा एक अधिकार निकाल के फेंक दिया S C S T atrocities act का, तब सारे लोग सड़क पे आए, जिसमें कोई एमपी नहीं था, कोई एमएलए नहीं था, कोई नेता नहीं था, कोई संगठन नहीं था, बस साधारण लोग सड़क पे आ गए। उनकी संख्या ज़्यादा हो गई और संविधान में वो पन्ना दोबारा से जुड़ गया। वो छह घंटे के लिए आए सड़क पे तो आधा एक पन्ना जुड़ गया, वो चौबीस घंटे के लिए आते तो दो पन्ने जुड़ जाते, वो परमानेंट अगर जुड़े होते और ये मैसेज होता संविधान को कि ये लोग सब इकट्ठे हैं, जुड़े हैं, जैसे सिख लोग जुड़े हैं, जैसे ईसाई लोग जुड़े हैं, जैसे और लोग जुड़े हैं, तो फिर हमारा कोई अधिकार जाता ही नहीं और कोई एट्रोसिटीज होती भी नहीं, क्योंकि जो संघ में लोग होते हैं और जो जुड़े हुए होते हैं उन पे कोई भी अत्याचार नहीं होता। जो मधुमक्खियाँ हैं वो भी संघ में रहती हैं, वो अत्याचार करती हैं लोगों पर, काट काट कर, उन्हें कोई नहीं काटता। कौन लड़ेगा उनसे, वो इतनी संख्या में इकट्ठी हैं। जरा सा आप ढेला फाड़ोगे, वो ढेला अगर मारोगे, कंकड़ मारोगे तो वो आपके पीछे पड़ जाएँगी और ज़्यादा काट खाएँगी तो आपको मार भी देंगी वो, चाहे बेशक आप कितने भी तगड़े हैं या कोई भी जानवर हो, जो उनकी तरफ़ आता है वो उसकी तरफ़ भागती हैं। जो कुत्तों का झुंड है वो बेशक एक कुत्ता कमज़ोर हो सकता है, मगर कुत्तों का झुंड शेर का भी शिकार कर लेता है। और जब शेर होते हैं, कितने ताकतवर होते हैं, वो भी झुंड में रहते हैं। उन्हें भी पता है कि भाई ताकत वाकत अकेले व्यक्ति में नहीं होती। अकेला व्यक्ति जो होता है, बेशक नाम उसका शेर है, पर उसे कुत्ते भी फाड़ के खा जाएँगे, इसलिए शेर भी झुंड में रहते हैं। जंगल का प्रकृति का नियम है कि हर जानवर, चाहे ताकतवर है, चाहे छोटा है, चाहे चींटी है, चाहे मधुमक्खी है, चाहे हिरन है, चाहे भेड़ है, चाहे बकरी है, सब झुंड में रहते हैं, क्योंकि सबको पता है कि झुंड में रहना सुरक्षा है। और पेड़ पौधों, इसकी तो बात छोड़ो, जो पेड़ पौधे हैं वो भी झुंड में रहते हैं, झाड़ियाँ भी झुंड में रहती हैं, तभी बसती हैं, इसलिए उनको झुंड बोलते हैं। तब वो सूरज से बसती हैं, तब वो आग से बसती हैं, तब वो बाढ़ से बसती हैं। जब वो एक साथ पेड़ रहते हैं तब वो बसते हैं। तो जंगल का नियम है कि एक साथ रहेगा तो सुरक्षा रहेगी तो बचेगा, और अगर अलग रहेगा तो कोई ना कोई शिकार कर देगा। हर जगह अजगर बैठे हुए, हर जगह सांप बैठे हुए, हर जगह शेर बैठे हुए, कोई भी कहीं खा मार के खा जाएगा। अकेला जानवर जंगल में कभी नहीं बसता। इसी तरह हमारे जितने लोग जो कबीले में रहे वो बच गए, और जो इकट्ठे रहे वो बच गए। अभी हम तीस करोड़ लोग हैं मगर इकट्ठे नहीं हैं, इसलिए रोज हमारी पिटाई होती है। कभी हमारी मूंछ काट देता है, कभी हमारे बाल काट देता है, कभी हमारे कपड़े फाड़ देता है, कभी हमें गधे पे बैठा देता है, कभी हमारा मुँह काला कर देता है, कभी हमें पिटाई कर देता है, कभी हाथ बांधता है, कभी झोंपड़ी में आग लगा देता है, कभी किसी तरह से, कभी किसी तरह से, कभी किसी तरह से, कभी गाली से, कभी उत्पीड़न से, कभी मुर्गा बना के, कभी मुर्गी बना के, हर तरह से उत्पीड़न होता है। और अति जब हो जाती है, जब बलात्कार भी होते हैं और मर्डर भी होते हैं। तो ये सारे रुक सकते हैं, ये खत्म हो सकते हैं। इसको किसी से हाथ जोड़ने की ज़रूरत नहीं है किसी के आगे, क्योंकि पिटने के बाद आप सरकार के पास जाओ या पुलिस के पास जाओ या वकील के पास जाओ कि हमको न्याय दे दो, उससे पहले अगर इकट्ठे हो जाओगे तो पिटोगे नहीं। तीस करोड़ लोग बहुत बड़ी ताकत होती है।
सिख तो दो ही करोड़ हैं, कौन पीटता है उनको? आज उनकी मौज है, उनका बाजार है, उनकी मार्केट है, जो वो चाहते हैं वो करते हैं। तो तीस करोड़ लोग बहुत होते हैं, तीस करोड़ लोगों के तो देश भी बहुत कम है, यानी ये तो देश से भी ज्यादा लोग हैं। और हम अगर समण समाज की बात करें तो वो तो एक सौ बीस करोड़ है, यानी समण में सारे के सारे S C, S T, O B C आते हैं। जो उस समय के समण थे तो वो एक सौ बीस करोड़ हैं। अभी ज्यादा लोगों को समझ में नहीं आती है तो कम से कम शेड्यूल cast के लोगों को समझ में आ सकती है। वो तो समण संघ के लोग हैं, वो तो डॉक्टर Ambedkar को मानते हैं, वो तो बुद्ध को मानते हैं, वो तो पेरियार को मानते हैं, वो तो ज्योतिबा फुले को मानते हैं, वो साहू जी महाराज को मानते हैं। इन सबकी एक ही कहना है, संघे शक्ति है, संगत में रहना है। कबीरदास कहते हैं संगत में रहो, संगति करो, संगति में ही साधना है। बुद्ध कहते हैं संग में रहो, और बाबा साहब कहते हैं ऑर्गेनाइज, बी ऑर्गेनाइज, यानी संगठन में रहो। तो सभी लोग कहते हैं और हमारे बुजुर्ग भी कहते हैं कि बच्चों इकट्ठे रहना, मगर हम इकट्ठे नहीं होते। क्यों नहीं होते? क्योंकि हम तो इकट्ठा होना चाहते हैं, हम तो साधारण आदमी हैं, मगर जो असाधारण आदमी है जिनको हम नेता कहते हैं उनमें अकल नहीं है भाई। उन्होंने इकतीस लाख टोटल भारत में संगठन है, उनतीस लाख हमारे हैं जिसमें चार लाख एक्टिवेट हैं। हजारों संगठन राजनीति के हैं, हजारों संगठन धम्म के बने हुए हैं, हजारों संगठन लड़कों के बने हुए हैं, हजारों संगठन शिक्षा के, एजुकेशन के, व्यापार के बना रखे हैं, हजारों संगठन सामाजिक बना बना रखे हैं, और हजारों संगठन ऐसे हैं जो दल बल के और इन सब के बनाए हुए हैं, राजनीतिक हजारों हैं। तो ये जो लाखों संगठन हैं, होना तो ये चाहिए कि लाखों संगठन है तो जल्दी फायदा होना चाहिए, मगर कैसे हो? क्योंकि संविधान तो कहता है इकट्ठे होके आइए, और ये संगठन इकट्ठा नहीं होने देते। ये कहते हैं मेरा संगठन अच्छा है, मेरा संगठन अच्छा है, मेरा संगठन अच्छा है, और ये थोड़े थोड़े लोगों का ग्रुप बना के रहते हैं, रिश्तेदारी के नाम पे, दोस्ती के नाम पे, हाथ पैर जोड़ के या कोई अच्छा सा भाषण दे के वो लोगों को अपनी तरफ कर लेते हैं और कहते हैं देखो दूसरे संगठन वाला दुश्मन है, वहां मत जाना, वो आदमी खराब है, वहां मत जाना, मेरा संगठन अच्छा है, मेरे संगठन में रहना। क्यों रहना? क्योंकि संगठन में पैसा भी आता है। अगर आदमी कहीं बाहर चला जाएगा तो पैसा उसको देगा, तो पैसा नहीं जाना चाहिए। ये पैसा सबसे बड़ी बीमारी है जो हमको इकट्ठा नहीं होने देना है, और ये सारे संगठन इकट्ठे होने बहुत जरूरी हैं। इसलिए अगर आप पैसा देना बंद कर देंगे इनको और इनसे ये कहेंगे कि देखो भाई इकट्ठे होने के लिए पहली बात तो पैसे की आवश्यकता है नहीं, इकट्ठे होने के लिए आदमी इकट्ठा होना या पैसा इकट्ठा करना है। आदमी इकट्ठा होना तो पैसे की इकट्ठे करने की जरूरत नहीं है। दूसरा यह है कि आप पहले इकट्ठे हो जाओ, जब सारे इकट्ठे हो जाओगे तब हम पैसा देंगे, क्योंकि हमारा पैसा बेकार जा रहा है, हमारा पैसा हमें ही मार रहा है। देखो हम जैसे जैसे पैसा देते रहे, आप लोगों को संगठन के नाम पर देते रहे, वैसे वैसे बाबा साहब जितने अधिकार लाए थे वो सारे चले गए। इसका मतलब तुम जो काम कर रहे हो वो काम अच्छा नहीं है। वो काम अगर अच्छा होता तो हमारे सारे अधिकार रुक जाते, वापस आते, मगर आए नहीं है। ये बात उनको समझानी है, ये बात उनको बतानी है, ये बात उनको कहना है कि हम जब तक पैसा नहीं देंगे, जब तक कि आप सब लोग इकट्ठे नहीं हो जाएंगे।
जब पैसा नहीं देंगे आप लोग तो उनको मजबूरी में इकट्ठा होना पड़ेगा, और जब वो इकट्ठे होंगे तब हमारा लाभ होगा, तब हमारा फायदा होगा, तब संख्या ज्यादा होगी, तब दो अप्रैल अट्ठारह की जगह हमें हमारे अधिकार वापस मिलेंगे। तो इसके परिणाम आने शुरू हो गए हैं। मेरे पास कई सारे नेताओं के फोन आए, उन्होंने ये कहा जी कि आप संगठनों को पैसा देने के लिए क्यों मना कर रहे हो? अरे भाई आप भी ले लो पैसा। तो हमने कहा देखो भाई, एक तो ये समण संघ है, संगठन नहीं है। दूसरी बात यह है कि इकट्ठा होने के लिए पैसे की आवश्यकता नहीं है। तीसरी बात यह है कि आप लोगों से पैसा लेते किस लिए हो? भाई लोगों को इकट्ठा करो, खाने की बात है तो लोग खाना नहीं खाएंगे, जिसको खाना खाना होगा वो अपना खाना ले आएगा। खाने के नाम पे, टेंट के नाम पे, माइक के नाम पे, माला के नाम पे, मंच के नाम पे, फूलों के नाम पे, ये सब पैसा लेते हो, ये बर्बाद जाता है पैसा, इसका कोई काम नहीं होता। अलग अलग फंक्शन लगाते हो, हमें असंगठित कर रहे हो। दरअसल हमें दुश्मन बाहर से नहीं है हमारा दुश्मन, हमारा दुश्मन तो तुम खुद ही हो, क्योंकि तुम हमें हजारों संगठन में असंगठित कर रहे हो। तुमको जब हमको संगठित करते हो तो तुम्हें खुद भी तो संगठित होना चाहिए। हमको तो कहते हैं इकट्ठे हो जाओ, इकट्ठे हो जाओ, इकट्ठे हो जाओ। अरे भैया तुम कब इकट्ठे होगे? अबे तुम इकट्ठे हो जाओ, तुम इकट्ठे हो जाओ, तुम इकट्ठे हो जाओ, तो हम तो इकट्ठे हैं। हमने तो दो अप्रैल अठारह, अठारह को बता दिया कि हम तो सड़क पे आगे सारे, सारे इकट्ठे हैं। तुम कब इकट्ठे होगे? तुमको कब शर्म आएगी भाई? मरवा दिया पूरा या बिल्कुल जान से खत्म करा दोगे? या जब मरे का मांस खाने की स्थिति आएगी और जब बच्चे भूखे मरेंगे तभी मानोगे? ऐसा उनको कहो, ऐसा उनको पूछो कि अलग अलग क्यों, क्यों लगाते हो? तो पैसे की आवश्यकता कहीं होती नहीं। इसलिए समण संघ में ये नियम है कि समण संघ कभी भी पब्लिक से पैसे नहीं लेगा, यानी हम पब्लिक से पैसे नहीं लेंगे कभी भी। कोई व्यक्ति अगर पब्लिक से पैसे लेता हुआ पाया जाए तो आप उसके कान पर दो खींच के मारिए, वो समण संघ का व्यक्ति नहीं है, विदा पीपल का व्यक्ति नहीं है, उसकी एफ I R थाने में करा दीजिए कि ये पैसे मांग रहा है। पब्लिक से कोई चंदा नहीं, कोई धंधा नहीं। समण संघ में कोई मेंबरशिप फीस भी नहीं होती, क्योंकि समण संघ के जितने समण लोग हैं वो सारे के सारे इसके मेंबर हैं। और समण संघ में कभी कोई व्यक्ति नेता नहीं बनेगा, क्योंकि समण संघ का जो नेता होता है वो समण संघ ही होता है, यानी सारे लोग ही अपने नेता खुद हैं। कैसे हैं? वो पहले इकट्ठे होते हैं, फिर उनका एक हाउस लगता है, फिर वहां मीटिंग होती है, फिर वहां समस्या आती है, उस समस्या का समाधान होता है, चर्चा होती है, फिर उस पर बहुमत होता है, फिर बहुमत से वो पास होता है, फिर वो नियम बन जाता है, फिर सब लोगों को वो मानना है और फिर उस पर चलना है। तो ये नियम यहाँ ऐसे चलते हैं, यहाँ भी ऐसे ही चलते हैं। सोमवार को मीटिंग होती है, उसमें क्या क्या करना है, कैसे कैसे करना है, वो सब लोग जो इसमें सक्रिय मेंबर हैं, क्योंकि इसके दो तरह के मेंबर हैं, एक नॉर्मल मेंबरशिप जो सभी तरह के पास है और एक सक्रिय काम जो कर रहे हैं हमारे जैसे साधारण लोग हैं, वो इसमें डिसाइड करते हैं, डिसीजन लेते हैं। उनकी संख्या बहुत ज्यादा हो रही है धीरे धीरे। आप भी अगर सक्रिय मेंबर बनना चाहते हैं तो चैट बॉक्स में लिख सकते हैं, फोन कर सकते हैं, किसी मेंबर से पूछ सकते हैं।
मेरे यहाँ कहने के बाद सवाल पे जवाब दे दे सकते हैं, आपका कोई प्रश्न है उसे पूछ सकते हैं, या आप कह सकते हैं कि मैं इसमें सक्रिय भागीदारी निभाना चाहता हूँ, या ऑब्जर्व करिए, अभी देखिए या सुनिए, बार बार देखिए, अपने प्रश्न कीजिए, अपने तसल्ली कीजिए कि ये कैसे काम करता है, तो इसका सक्रिय मेंबर बन जाइए। तो सक्रिय मेंबर जो समर संघ में होते हैं, तो यहाँ मंच माला नहीं चलती, यहाँ मंच माला माइक नहीं चलता, यहाँ पैसे भी नहीं इकट्ठे किए जाते। यहाँ कोई भी मीटिंग होती है तो यह मीटिंग का नियम है, चार पराठे अपने लिए लेके आओ, दो पराठे एक्स्ट्रा लेके आओ अचार के साथ, और वहीं सब मिलके पराठे एक साथ मिला के खाए जाते हैं, और वहां मिलके सब आराम से खाना खाते हैं और मीटिंग करते हैं, बातचीत करते हैं, और फ्री की जमीन लेते हैं, फ्री की जगह लेते हैं। कहीं अगर पैसे की लेनी पड़ जाए तो सब बराबर का पैसा डालते हैं। मान लो दो हजार की जगह है और बीस आदमी आए हैं तो सौ सौ रुपये डालेंगे, सब जगह ले लेंगे। वरना तो कोई पार्क है, कोई कबीर भवन है, कोई Ambedkar भवन है, कोई कहीं कोई किसी की छत है, किसी कोई जगह ऐसी है, पेड़ के नीचे है, छाया के नीचे है, पार्क में, तो कोशिश करते हैं कि फ्री की जगह मिल जाए, कोई बुद्ध विहार वगैरह हो, कोई वाल्मीकि भवन हो, कोई गार्ड के भवन हो, तो वहां काम चला लेते हैं। तो इसका काम कैसे चल रहा है? इस समर संघ का जो काम है वो बड़ा आसान और बहुत आराम से चल रहा है। अब जगह जगह एक्चुअल मीटिंग होने लगी है, क्योंकि अब कोविड खत्म हो गया है, ये चल तो बहुत पहले से रहा है, तो कोविड खत्म होने से मीटिंग होने लगी है। मीटिंग में जो अच्छे और समझदार लोग हैं पहले वो इकट्ठे हो रहे हैं, जो काम करना चाहते हैं, जो संगठनों से परेशान हो गए, जिनको रिजल्ट चाहिए, जो इस बात में यकीन करते हैं कि अगर हम इकट्ठे हो जाएंगे तो हम जीत जाएंगे, हम जुड़ेंगे तो हम जीत जाएंगे, जो इस बात में यकीन करते हैं वो सारे लोग वहां इकट्ठे हो रहे हैं। और वहां जगह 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 जो जहां जैसे इकट्ठा हो वैसा इकट्ठा होता जा रहा है। तो महाराष्ट्र में कल उन्नीस तारीख है, कल महाराष्ट्र के अंदर एक मीटिंग है, यवतमाल के अंदर मीटिंग है, पांच तारीख को गुड़गांव के अंदर मीटिंग है, पांच तारीख को अमरोहा के अंदर मीटिंग है, इक्कीस तारीख को गुड़गांव के अंदर मीटिंग है, अट्ठाईस तारीख को दिल्ली के अंदर मीटिंग है, करनाल के अंदर मीटिंग होने जा रही है, पच्चीस दिसंबर को डॉक्टरों की, पूरे इंडिया के डॉक्टरों की मीटिंग है जो लखनऊ के अंदर है। उसमें अगर आना चाहे तो, तो आ सकते हैं, वो थोड़ी महंगी है क्योंकि डॉक्टर ने अपने आप को रिजोर्ट्स में बुलाया है और वहां सात सौ रुपए की प्लेट है, क्योंकि खाना अपना खाना होता है तो सात सौ रुपये पर प्लेट है। वैसे तो वो दो ढाई हजार रुपए की प्लेट है रिजोर्ट्स में, डॉक्टरों ने अपने एफर्ट से कराया है क्योंकि डॉक्टर का मीटिंग डॉक्टर ही ऑर्गेनाइज करते हैं, यहाँ कोई लीडर तो है नहीं, सब अपना अपना ऑर्गेनाइज करते हैं। तो उन्होंने वहाँ तीन सौ रुपये उस हॉल के जो किराया वगैरह है वो है, तो हजार रुपये पर हेड आ रहा है। रहने खाने का आपका अपना है, आप वहाँ आइए, मीटिंग अटेंड करिए, आके देखिए, उसका डॉक्टर्स को मिलके या चैट बॉक्स में डाल सकते हैं कि हम मीटिंग अटेंड करना चाहते हैं। देखिए कैसे हाउस लगता है, कैसे नहीं लगता है। या आप मीटिंग कर सकते हैं तो आप मीटिंग लगाइए, या इसको देखिए, सुनिए, या इसकी वीडियोज आती हैं, वीदा पीपल नाम से यूट्यूब चैनल है, वहां आप इसकी वीडियोज देखिए, प्रश्न छोड़िए। मेरे बोलने के बाद में कोई आपका प्रश्न आता है उसे पूछिए, कोई नई जिज्ञासा आती है उसे पूछिए, कैसे चीज होती है कैसे नहीं।
ये सारी हैं। एक ही हमारा उद्देश्य है, जुड़ना है और जोड़ना है, क्योंकि जुड़ेंगे तो जीतेंगे। पहले भी जुड़े हैं, तब भी जीते हैं, फिर जुड़े हम, बाबा साहब ने जुड़े हमको, भारत गणराज्य संघ बनाया, फिर हम जीते हैं। अब हम फिर जुड़ेंगे, जीतेंगे, जहां जहां जुड़ेंगे वहां वहां जीतेंगे, जैसे जैसे जुड़ेंगे वैसे वैसे जीतेंगे, और अगर नहीं जुड़ेंगे तो नहीं जीतेंगे। और संविधान चला गया हाथ से और फिर जुड़े, फिर नहीं जीत सकते, फिर दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि संविधान तो कहता है कि जितनी संख्या जितनी भारी है उसकी इतनी बात मान लेगा, मगर संविधान नहीं रहेगा तो बात कौन मानेगा? फिर तो गणतंत्र से राजतंत्र हो जाएगा, और राजतंत्र हो गया तो राजा बात नहीं मानता पब्लिक की, उसे वोट से कोई कोई लेना देना नहीं है, वो और उसका राज और उसका दरबारी, बस वही कुछ सब कुछ होता है। और वो समय भी आ सकता है, क्योंकि समय तो आता रहता है जाता रहता है, कुछ ऐसा कुछ नहीं है कि कोई समय फिक्स है। संविधान पहले था नहीं, फिर संविधान आया, बुद्ध ने संविधान बनाया, बहुत दिन तक चला, ashok ने संविधान चलाया, चला, बाद में संविधान चला गया, फिर मनुस्मृति आ गई, फिर दोबारा संविधान आ गया, फिर मनुस्मृति आ सकती है, फिर संविधान आ सकता है। इसलिए कोशिश करें कि जितनी जल्दी हो सके इतनी जल्दी इकट्ठे हो जाए, क्योंकि एक बार संविधान चला गया तो दोबारा संविधान स्थापित करने में बहुत ताकत लगानी पड़ती है, और वो होना भी बड़ा मुश्किल होता है, वो फिर उसमें बहुत समय लगता है, साल, दो साल, तीन साल, चार, चार सौ साल, पांच साल लग, लग सकते हैं। इसलिए संविधान को मत जाने दो अपने हाथ से, और इकट्ठे हो जाओ और लोगों को मोटिवेट करो कि भाई इकट्ठे होंगे तो ही बचेंगे, जुड़ेंगे जिंदा रहेंगे, जुड़ेंगे नहीं तो जिंदा नहीं रहेंगे। पढ़ा लिखा आदमी अगर चप्पल गांठेगा, पढ़ा लिखा आदमी अगर टट्टियां साफ करेगा तो उसका जिंदा भी मरे के समान है, वो कोई जिंदा व्यक्ति नहीं होता, वो भी मरा हुआ होता है। पढ़े हैं, लिखे हैं, गुने हैं तो उसी के अनुसार काम मिलना चाहिए, उसी अनुसार देश में आगे बढ़ना चाहिए, देश को आगे बढ़ाना चाहिए। इसलिए जिद्द है जुड़ने की, जुड़ेंगे जीतेंगे। धन्यवाद। किसी का कोई प्रश्न हो तो वो पूछ सकता है।
ये डॉक्टरों वाला मीटिंग का प्रोग्राम कब और कहाँ है सुधीर साहब?
डॉक्टर वाला विजय कुमार जी 26 तारीख को, 26 दिसंबर को लखनऊ में है। आप चैट बॉक्स में छोड़ दीजिए अपना नंबर, वो डॉक्टर्स आपको कांटेक्ट कर लेंगे। वहां उनका वो खाने वाने का सब आपने देना है, तो आपका नाम लिख देंगे उसमें, और आप वहां पहुंचे।
लखनऊ है? लखनऊ?
लखनऊ में है वो,
वो बहुत दूर है।
कोई दूर नहीं है, 500 किलोमीटर 6 घंटे पहुंच जाते हैं आजकल स्कूटर से भी।
<laughs> जी जी।
और घूमना भी वहां पे कोई दिक्कत नहीं है। और वो वहाँ बुद्ध विहार वगैरह है काफी सारे, वहां रुकने का इंतजाम वहां खुद भी कर सकते हैं आप।
जी।
किसी का भाई का कोई नया व्यक्ति आया हो, कोई नया साथी आया हो, वो अपना कोई भी प्रश्न, कैसा भी प्रश्न है वो पूछ सकते हैं, कैसा भी डाउट है वो पूछ सकते हैं।
जय भीम जय भारत सर नमो बुद्धाय। मैं माता भी अनोखे छत्तीसगढ़ से।
जी।
आ, तो हम लोग तो इसमें रह करके राजनीति नहीं करेंगे तो क्या वोट डालेंगे कि नहीं?
नहीं, राजनीति राजनीति का मैं बताना भूल गया। दरअसल वीदा जो समण संघ है वो राजनीति में नहीं जाता, मगर राजनीति के सारे लोग इसमें आ सकते हैं और वो राजनीति इकट्ठे होकर करें, ये समण संघ कहता है। मगर संघ कभी राजनीति में नहीं नहीं जाता। संघ के लोग जा सकते हैं और वो सब मिलके एक साथ जाएँगे, ऐसा संघ कहेगा कि सारी पार्टियाँ एक हो जाएँ, ये संघ का नियम है।
नहीं तो वोट डालेंगे कि नहीं इसके बारे में क्या आदेश है क्या निर्देश?
देखिए, जब वोट डालेंगे तो लोग अपने हिसाब से, अगर समर संघ बड़ा हो गया तो समर संघ ये बताएगा कि वोट डालने का कहाँ फ़ायदा होता है, कहाँ नहीं होता है। ये खुद तो जाता नहीं है, मगर समर संघ स्थापित होने के बाद इस पोजीशन में आ गया कि आपको कोई सलाह दे दे सके, सही वो आपकी मर्ज़ी है, आप माने या ना माने, क्योंकि समर संघ आपको सलाह दे सकता है, मानना ना मानना आपका अधिकार है।
हाँ। Okay thank you sir.
समण संघ में कितनी संख्या हो चुकी है अपनी अब तक?
भाई, संख्या का रिकॉर्ड बनने के लिए लोगों को बोला हुआ है कि सब अपनी अपनी संख्या बता दें। बाकी मैं समझता हूँ कम से कम अगर सारा कुछ मिलाया जाए, क्योंकि पिछले छह महीने से हम लगे पड़े हैं, तो दस से लेके बीस हज़ार के करीब लोग हैं।
जी। जी जी। बस ये है मेरा सुझाव तो।
सुधीरा सर मैं हिमाचल से
साहब जी मेरा एक सुझाव यही है कि एक आदमी दस आदमी को जोड़ दे तो हम बहुत जल्दी आगे बढ़ जाएँगे।
आपका जो सुझाव है वो समण संघ में पहले पास हो चुका है, आप भी समण संघ के पुराने आदमी हो, इसका मतलब। मैं बताना भूल गया यहाँ कि हर एक व्यक्ति एक से एक व्यक्ति दस आदमी को जोड़ने का काम कर रहा है, और आप अगर करना चाहें तो एक व्यक्ति दस आदमी को जोड़ने का काम इसमें चल रहा है, जो इसके एक्टिव मेंबर है वो जोड़ रहे हैं।
जी।
एक व्यक्ति की ज़िम्मेदारी दस को जोड़ने की हो रही है, वो सब जोड़ रहे हैं लगातार।
सही।
सुधीरा सर मैं हिमाचल से हूँ रमेश सारथी।
जी सारथी जी, जी सारथी जी,
सर आपसे मैं पूरे मंच से एक जिस शेयर करना चाहूँगा कि हिमाचल प्रदेश से अभी दो दिन पहले एक आरक्षण के विरुद्ध में अर्थी निकाली गई है और S C S T act के विरुद्ध, जो कि डॉक्टर Ambedkar स्टैचू के होकर शिमला से रिज मैदान से होकर इन्होंने निकाली है और वो लेकर जा रहे हैं हरिद्वार को। और ये बहुत बड़ा मूवमेंट जो इन्होंने खड़ी करी है और अभी ये नाहन के करीब थे, इस वक्त थोड़ी देर पहले को दो घंटे पहले रात को नाहन के करीब ये पहुँच चुके हैं। तो जिन्होंने बहुत बड़ा एक एजेंडा जो है वो खड़ा करा है आरक्षण और इसके खिलाफ एस सी एस टी एक्ट के खिलाफ। तो आप भी सभी जो प्रबुद्ध साथी है वो बात करते ही हैं और यूट्यूब के ऊपर भी आ रहा है, न्यूज़ चैनल के ऊपर भी आ रहा है। अभी तक हिमाचल का एक चैनल दिखा रहा है इसको, बाकी नेशनल चैनल में इनको कवरेज नहीं दी है।
मगर जहाँ पे मुद्दा जो है सेंसिटिव हो रहा है और कल हमारे कुछ वाल्मीकि समुदाय और हमारे लोगों ने एक डीएम को रिप्रेजेंटेशन भी दी है कि ये गलत हो रहा है। तो ये जे जे जो इन्होंने मूवमेंट दी है, ये मूवमेंट जा रही है पूरे नेशन में, तो इनका जो इन्होंने चार पांच स्टेटों को अभी कवर करेंगे जी, हिमाचल से होकर जे हरियाणा, हरियाणा से यूपी, यूपी से पंजाब, पंजाब से फिर जे हिमाचल में धर्मशाला आकर इसको खत्म करेंगे। तो इन्होंने आज क्लियर करा है कि हम जिस दिन धर्मशाला पहुंचेंगे तो उस दिन हमारा एक लाख से ऊपर हमारे लोग जो है वहाँ पे इकट्ठे ही होंगे और पूरी तरह से रिजर्वेशन और एस सी एस टी एक्ट के खिलाफ जो है हमारा जो कटिबद्धता है कि उसको खत्म करना है। और आर्थिक आधार के ऊपर इन्होंने जो लगा रखा है कि रिजर्वेशन रहेगी तो आर्थिक आधार के ऊपर दी जाएगी। तो इस पर आप अपना मुझे बताएं कि जी।
हाँ। सारथी जी अगर सारे लोग इकट्ठे हो जाते हैं समण संघ के तहत में और सब सब जितने भी भारत में लोग हैं वो इकट्ठे हो जाते हैं
जी।
तो ना तो कोई हमें फिर पीट सकता है। तो जब हमें पीट नहीं सकता कोई तो हमें S C S T act की उस, उसके बाद में जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि जो सिख हैं वो दो करोड़ हैं, उनको कोई S C S T act जैसा एक्ट नहीं चाहिए उनको, क्योंकि वो तो पीटता नहीं, वो तो खुद पीटते हैं लोगों को। पहली बात। दूसरी बात यह है कि अब आरक्षण के मायने खत्म हो चुके हैं। देखो, आरक्षण सिर्फ नाम का रह गया है, आरक्षण कहीं खत्म नहीं होगा, वो कोई कुछ भी कर ले, क्योंकि आरक्षण अब पॉलिटिकल एक वेपन है। वो कहेंगे जी आरक्षण आपका है और अब हम आपको आरक्षण चौदह परसेंट से चौबीस परसेंट दे रहे हैं, ठीक है, मंजूर, खुश आप। और चौबीस परसेंट आरक्षण में आपको एक भी नौकरी नहीं मिलेगी, क्योंकि नौकरियां सब खत्म, प्राइवेट सेक्टर सारे हो जाएंगे, दो तीन साल के अंदर सारे सेक्टर प्राइवेट हो जाएंगे और जो कुछ सेक्टर बचेंगे उसमें लेटरल एंट्री हो जाएगी। तो इसलिए आरक्षण रहेगा ही नहीं। तो आरक्षण का नाम रहेगा। ये ठीक ऐसे है कि तेल तो आपको मिलेगा मगर लोगे कायम है, कटोरा नहीं मिलेगा आपको तेल लेने के लिए, तेल आपको मिलेगा। तो उसमें ये क्या करते हैं, ये दरअसल उनका लास्ट सेमेस्टर चल रहा है जिसमें वो हमें डाइवर्ट कर रहे हैं और हमारे लोग उसमें फंस जाते हैं, उनको लगता है हमारा आरक्षण जा रहा है, आरक्षण तो जा चुका है। और जो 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 S C S T act है वो एक्ट खत्म हो जाएगा अगर हम इकट्ठे हो जाते हैं तो हमें जरूरत नहीं पड़ेगी उसकी, ना हमें आरक्षण की जरूरत पड़ेगी। हमारे सारे तालों की चाबी इकट्ठा होना है और अगर हम इकट्ठे नहीं होंगे तो हम क्या करेंगे, हम कहीं पिटेंगे, फिर हम एडवोकेट सारथी जी के पास जाएंगे कि हम पिट के आए तो हमको बचा लो, तो हम तो इसी बचाव में लगे रहेंगे, हम पीटने वाले कब बनेंगे?
हम पीटने वाले तब बनेंगे जब हम इकट्ठे होंगे।
बिल्कुल।
तो हमको पीटने वाला बनना है, पिटने वाला नहीं बनना है। अगर हम पीटने वाले बनेंगे तो पिटने की शिकायत अपने आप खत्म हो जाती है। तो हमें सोच थोड़ी सी बदलनी है कि हमें इकट्ठा होना है और हमें पीटने वाला बनना है। भाई कोई तो रहेगा पीटने वाला और कोई तो रहेगा पिटने वाला। अब इसको बदल देते हैं, अब हम इकट्ठे हो जाते हैं, अब हम पीटने वाले बन जाते हैं, वो पिटने वाले बन जाएँगे, फिर वो आपके पास आएँगे, सारथी जी हमको पीट दिया जरा, हमको इसमें एक्ट लगाओ। अब फिर जैसे S C S T act है, फिर बनेगा जनरल एक्ट बनेगा जो एस सी जो एस सी एस टी लोगों से बचाएगा, तो हमारे खिलाफ एक्ट बनेगा, फिर हम निकालेंगे रैली। तो हमको सिर्फ इकट्ठा होना है, ये सब चीजें उल्टी हो जाएँगी और हम इकट्ठे नहीं होंगे तो देखो ये तो चीजें चल रही हैं, बचाव से कुछ नहीं होता और बचाव हम करते रहेंगे। बचाव वाला आदमी आपने देखा होगा पुलिस लठ मारती है, आदमी ऐसे करके हाथ को कर लेता है तो हाथ तो टूट ही जाते हैं ना, बेशक सर बच जाए, तो बचाव से हाथ भी टूट जाएँगे, कुछ नहीं बचेगा। इसलिए उस पोजीशन में नहीं आना, लठ मारने वाली पोजीशन में आना, पुलिस बनना है। ठीक है सर। और किसी का
हाँ ठीक है, जे जे होना चाहिए, हमें पावरफुल तो होना पड़ेगा अगर जे हमने अपने
आप सारथी जी आप उधर क्या बोलते हैं, अभी हमारा जो ऊना के अंदर आप अगर दस लोगों को जोड़ लें और जैसे वन प्लस टेन का फार्मूला चल रहा है तो काम थोड़ा आसान हो जाएगा।
जी।
और और लखनऊ मीटिंग में आने का आप आप तैयारी कीजिए, लखनऊ मीटिंग में आ जाइए आप।
हाँ नहीं जी जी। हाँ sir I will try best.
और अगर आप नहीं तो दस लोग तो आप जोड़ ही सकते हैं, आप एडवोकेट हैं, दस लोग आपको मिल जाएँगे, आप दस लोग जोड़ के दे दीजिए, बाकी अपने आप सौ हो जाएँगे।
क्योंकि हाँ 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 हाँ। हाँ हाँ वो तो वो तो सर वो तो चल रहा है, वो तो चल रहा है, मैं तो हाँ।
देखो सबको काम करना पड़ेगा। अगर
जी।
अगर अगर जीतना है तो जुड़ना होगा और जुड़ने के लिए काम करना पड़ेगा। खाली यहाँ कहने से कि जुड़ेंगे जीतेंगे हम नहीं जीत, जीत सकते, काम करेंगे तो ही जीतेंगे भाई। कुछ लोगों ने सैकड़ों सालों से काम किया है तो वो जीत जीते हैं। हम अगर दस साल भी काम कर लेंगे, चार साल भी काम कर लेंगे, दो साल भी काम कर लेंगे ठोक के, तो भी जीत जाएँगे हम।
जी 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 जी। जी चलो बहुत अच्छा है सर।
हाँ Sudhir Raj अ, सिंह जी मैं अ, बालशंकर बोल रहा हूँ।
जी बालशंकर जी कैसे हैं?
हाँ बस अ, ठीक हूँ सर। अ, ये जो लखनऊ में अ, मीटिंग होने जा रही है डॉक्टरों की, तो उसमें विषय और एजेंडा क्या है, मतलब वहाँ पे क्या डिस्कशन होने वाला है?
देखिए डिस्कशन वहाँ ये जो समण संघ में क्या होता है कि वहाँ जो प्राइम मीटिंग है वो डॉक्टरों की है। डॉक्टरों का एजेंडा है कि वो अपने समाज को कैसे मेडिकल हेल्प पहुंचाएँगे और कैसे वो मेडिकल सहायता करेंगे। जैसे कोविड में हमारे लाखों लोग मर गए हैं, दोबारा से कोई बीमारी आए, परेशानी आए तो कैसे बचेंगे, छोटी मोटी बीमारी में कैसे बचेंगे और हमारे बच्चे कैसे मेडिकल में जाएँगे, कैसे आएँगे, उस सब पे वहाँ वो अपना एजेंडा लेके आएँगे। वहाँ हाउस लगेगा, वो सारे सारे प्रपोजल लेके आएँगे, उस पर चर्चा करेंगे, फिर वो आगे की रणनीति बनाएँगे।
और जो वकील और इंजीनियर जो बाकी लोग आ रहे हैं, वो वहाँ आके देखेंगे कि कैसे हाउस लगता है, कैसे होता है। उसके बाद फिर वकीलों की अलग मीटिंग लगेगी, ऐसी राष्ट्रीय, फिर वकील अपना काम करेंगे, वो खुद अपना एजेंडा लेके आएँगे, वो खुद अपने नेता खुद बनेंगे। फिर वहाँ इंजीनियर की मीटिंग लगेगी उसके बाद में, और फिर जैसे आप टीचर्स हैं टीचर्स की मीटिंग लगेगी। हम रहेंगे सब साथ साथ, एक दूसरे की मीटिंग में आना जाना रहेगा रहेगा हमारा परिवार ही समर संगी रहेगा। तो आप वहाँ आएँगे तो वहाँ एक पैटर्न देखेंगे, और वहाँ एक ज़ीरो आवर होता है। जब डॉक्टर्स की मीटिंग ओवर हो जाएगी तो ज़ीरो आवर में जितने भी डेलीगेट्स हैं, जो भी लोग हैं, जो अपनी बात कहना चाहते हैं, कुछ कहना चाहते हैं, वो कह सकते हैं अपनी बात। जी बाल शंकर जी,
यस यस सर, जी सर, जी सर, समझ में।
आइए, और कुछ नहीं तो लखनऊ घूमना हो जाएगा आपका, मीटिंग में देखना हो जाएगा, वो पूरा परिवार आपको मिलेगा।
यस सर।
आपके वहाँ से क्या बोलते हैं, नासिक से भी डॉक्टर विशाल वो आ रहे हैं, ज्यादा आ रहे हैं। वो उन्होंने दस बीस डॉक्टर के लिए कहा था, उन्होंने बीस डॉक्टर के लिए कहा था।
हाँ विशाल यादव। हाँ हाँ हाँ
हमने उनसे कहा था देखो बीस डॉक्टर आए ना आए, आप दस डॉक्टर ले आना का, काफी रहेंगे। उनकी एक सौ तीस डॉक्टर की यूनिट है जो इसमें समर संघ में उन्होंने मिक्स कर दी है। तो हमने कहा दूर है, आप बीस की जगह दस आ जाएँगे, बहुत है।
हाँ हाँ।
आप देखिए अगर आ सकते हैं तो आइए please।
Yes sir, yes sir.
Ji.
Sudhir Raj sir, जय भीम।
जय भीम नवोदय जी। योगेश जी, आपके आपके एमसीडी में इतने सारे लोग हैं, आप दस लोग नहीं जोड़ सकते एमसीडी में?
सर मैं एक चीज पूछना, सर मैंने अभी इस ग्रुप में तेईस लोग जोड़ रखे हैं। अब मैं धीरे धीरे इस, इसमें जो हमारी जूम मीटिंग है इसमें जोड़ना शुरू कर रहा हूँ।
तो आप, आप इसके एक्टिव मेंबर बन जाओ ना। आप एक्टिव मेंबर बनो, अगर तेईस जो लोग जोड़ रखे तो इसके एक्टिव मेंबर बन के इसकी ज़िम्मेदारी लेके काम करो। फिर आप
जी जी कर रहा हूँ सर, मैं जोड़ रहा हूँ और अब मैं आपके जो जूम के लिए मैं रोज तैयार कर रहा हूँ कि आप अग्नि नेक्स्ट उसमें जोड़ूँगा सर, मैं पक्का पक्का जोड़ूँगा बिल्कुल।
फोन नंबर दे रहा है आपने अपना?
जी जी जी
योगेंद्र जी, योगेंद्र जी फोन नंबर है भाई जी का इनके, इनका योगेश जी का?
हाँ जी हाँ, मेरे पास है, मेरे पास है सर।
हाँ, इनको इस बार स्पोक के लिए प्रपोज करके एक्टिव मेंबर बना लेना।
जी जी जी, ठीक है सर, ठीक है। ठीक।
योगेश जी आप अब एक्टिव मेंबर बनोगे आप।
जी सर, जी सर.
हमारे जो एक्टिव मेंबर होते हैं वो मंडे को क्या होता है, जो मंडे को ये मीटिंग बंद रहती है, ये सिर्फ एक्टिव मेंबर के लिए खुलती है। ये मीटिंग तीन सौ पैंसठ दिन होती है, मगर Monday को सिर्फ एक्टिव मेंबर के लिए खुलती है।
Okay sir, okay. Ji sir.
इसमें जो नॉर्मल मेंबर है वो उस दिन छुट्टी होती है उनकी।
Okay sir, okay. जी सर। मैं अपनी नॉलेज के लिए एक चीज पूछना चाह रहा था सर।
पूछिए सर।
अ, जैसे अभी डिस्कस हो रहा था कि हमारे सम, समाज के सम, संघ के कम से कम ट्वेंटी थाउजेंड मेंबर हो चुके हैं, तो मैं ये पूछना चाह रहा था इसका कोई हमारे पास कोई हमने डाटा तैयार कर रखा है सर?
जी।
जैसे
इसकी सर बुक, इसकी बुक तैयार हो रही है। आप जब इसके एक्टिव मेंबर बन जाएँगे तो बुक वाले सेक्शन में चले जाना, लोगों के परिवार के नाम और नंबर आ रहे हैं।
हाँ अच्छा जी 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 सर।
इसका एक नियम इस बार हाउस में आने वाला है, प्रपोजल आने वाला है।
जी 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 जी
अगर वो पास हो जाएगा एजेंडे में तो नियम मैं प्रपोजल बता देता हूँ क्या है।
जी जी जी
प्रपोजल ये आने वाला है कि जितने इसके मेंबर हैं वो एक दूसरे की मदद करेंगे और सिर्फ मेंबर ही मेंबर की मदद करेंगे, जो मेंबर रहेगा उसी की मदद करेंगे। जैसे आप एमसीडी में बैठे हुए हैं, ठीक है, और योगेंद्र जी को दिल्ली में एमसीडी में कोई काम पड़ता है और योगेंद्र जी भी मेंबर हैं और आप भी मेंबर हैं, तो आप एक दूसरे की मदद करेंगे।
जी सर। जी जी।
मगर कोई व्यक्ति बाहर का है जो मेंबर नहीं है उसकी मदद नहीं करेंगे, क्योंकि लोग क्या करते हैं, काम करते नहीं है और मदद लेके चले जाते हैं।
ओके जी जी जी।
उससे क्या होता है, संघ कमजोर पड़ता है उससे।
जी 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 जी।
तो संघ अपने मेंबर की पूरी मदद करेगा और उसकी एक शपथ भी लेगा। ऐसा एक प्रपोजल इस बार मंडे को 22 तारीख को आएगा। तो अगर आप, आप 22 तारीख को आपको स्पोक बना देंगे तो आप अगली वाली मीटिंग में आएँगे।
ठीक है सर।
स्पोक भी ना हाउस ही बनाता है, एक्टिव मेंबर भी हाउस बनाता है, पूरा संघ पास करता है। तो आपका प्रपोजल योगेंद्र जी रखेंगे, अगर वो हाउस ने पास कर लिया तो आप इसके एक्टिव मेंबर हो जाएँगे। फिर वो किताब बनाने के काम में, डायरेक्टिव बनाने के काम में आप लगना।
ठीक है सर।
और दिल्ली की 28 तारीख की पारिवारिक मीटिंग है और चार चार की, चार तारीख की गुड़गांव में मीटिंग है। और 4 तारीख की नहीं, 21 तारीख की, 21 तारीख की सेक्टर 4 में मीटिंग है।
जी जी।
उसमें आप आइए, कुछ लोगों से मिलिए, आप जो गुड़गांव के लोग हैं उनसे मिलिए।
ठीक है सर जी जी।
जी, और कोई प्रश्न है किसी का?
हेलो।
जी बोलिए। भगवान
जय भीम नमो बुद्धाय। सब साथियों को जय भीम नमो बुद्धाय।
जय भीम नवोदय भगवान दास जी, बोलिए सर।
सर मैं हरियाणा से हूँ, पलवल डिस्ट्रिक्ट से।
जी।
आज ही मेरे मेरे फ्रेंड ने मेरे को लिंक भेजा है, तो मैंने आज पहली बार ही समन संघ की मीटिंग अटेंड करी है।
जी।
तो सर मैं ये जानना चाह रहा था कि अगर इसमें सम्मिलित होने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा?
आप अपना फोन नंबर बोलिए, योगेंद्र जी लिखेंगे और वो आपको फोन करेंगे। अपना फोन नंबर बोलिए आप। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएँ, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।